आज मैं आपके साथ paneer popcorn की recipe शेयर करने जा रही हूँ, जो बहुत ही इजी recipe है, बहुत कम इंग्रेडिएंट से बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाती है और बच्चों या बड़ों सभी को बहुत पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। paneer popcorn बनाने के लिए हमने लिया है 250 ग्राम paneer. एक साइज़ के छोटे छोटे कट कर लेंगे। ये देखिए, ऐसे हमने बराबर क्यूब्स काट लिए हैं। अब हमने एक बाउल लिया है, इसमें नमक स्वाद अनुसार, लगभग आधी चम्मच पिसी मिर्च और आधी चम्मच काली मिर्च, लगभग 4 चम्मच मैदा लिया है और 4 चम्मच ही कॉर्नफ्लोर लिया है। और जो हमने paneer काटे थे ना, उसके पीसेस इसमें डाल के बहुत अच्छे से इसमें ये ऐसे मिक्स पे कोटिंग करेंगे। इसे paneer के सारे पीसेस बहुत अच्छे से इसमें कोटेड हो गए हैं। अब हम paneer को अलग एक बाउल में निकाल लेंगे। ये देखिए, जो एक्स्ट्रा मिक्स हमारा रह गया है, इसमें हम लगभग 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर और 2 चम्मच मैदा और डालेंगे। थोड़ी सी कुटी हुई मिर्च डालेंगे और नमक स्वाद अनुसार। थोड़ी सी हमने हरी धनिया बारीक काट के इसमें डाल ली है और सबको बहुत अच्छे से ऐसे मिक्स करना है। लगभग आधी कटोरी हमने पानी लिया है और गुठली ना आने तक बहुत अच्छे से इसका एक घोल बनाना है, एक स्लरी सी बनानी है। ये देखिए, अब इसमें हमने जो paneer रखे थे ना, ये सारे इसमें लपेट लेना है। और अब हमने ब्रेड क्रम्स भी बना के तैयार रखे हैं, इनको ब्रेड क्रम्स के बाउल में डाल के खूब अच्छे से ऐसे इसको एक लपेट लेना है। सारे एक साथ नहीं करेंगे, 4-4 5-5 पीसेस एक बार में करने हैं। ये देखिए, अब हमने गैस पे अपनी कढ़ाई रख रखी है, उसमें ऑयल डाल रखा था जो बहुत अच्छे से गर्म हो रखा है। अब हमने इसमें ये देखिए एक एक करके अपने popcorn डालेंगे। गैस की आंच तेज रखेंगे। ये देखिए, बहुत अच्छे से ये गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब इनको हम एक बाउल में निकाल लेंगे। अब इसमें हमें अपने chat masala डालना है और खूब अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। थोड़ा सा oregano भी डाल देंगे। ये हमारे paneer popcorn बनकर तैयार हैं। बहुत टेस्टी बने हैं और सबको बहुत पसंद आने वाले हैं। तो आप भी ज़रूर बनाइए। और अब तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करिए। कमेंट बॉक्स पर कमेंट करके बताइए कि आपको कैसे लगे और लाइक और शेयर भी करना मत भूलिए।